हेलो दोस्तों, welcome to my channel Neetika study point. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है जिवाणु भोजी या फिर bacteriophage. इसके बारे में आज हम पूरी जानकारी प्राप्त करेंगे। आप वीडियो लास्ट तक देखिए ताकि आपको पूरी तरह से समझ आए। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे जानेंगे कि आखिरकार जिवाणु भोजी या फिर bacteriophage होते क्या हैं। तो यहाँ पे जो जीवाणु होते हैं, जिवाणु भोजी होते हैं, वो जीवाणु को संक्रमित करने वाले विषाणु जिवाणु भोजी या bacteriophage कहलाते हैं। देखिए, जो जिवाणु भोजी होते हैं वे virus हैं या फिर विषाणु होते हैं, परंतु वे जीवाणुओं या फिर बैक्टीरिया के ऊपर संक्रमण करते हैं या फिर उन्हें रोग पहुंचाते हैं या फिर उन पर आश्रित रहते हैं। इसी के कारण उन्हें जिवाणु भोजी नाम रख दिया गया है। तो ये वास्तव में virus है, परंतु इनका जो संक्रमण होता है जीवाणु में, उसके कारण ये कहलाते हैं bacteriophage. इनकी जो खोज है उसका श्रेय टावट व हैरेल को जाता है। तो इनका खोज किसने किया था? टावट और हैरेल ने किया था। अब हम यहाँ पे चलिए चलते हैं, इनकी जो संरचना होती है उसके बारे में यहाँ बात करेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ बता दूँ कि इनकी जो संरचना है दिखने में टैडपोल के समान दिखाई देते हैं और इनका जो संपूर्ण शरीर है, संरचना है, ये तीन भागों से मिलकर बना होता है, सिर, धड़ और पूंछ। यहाँ पे हम अच्छे से इसे कवर करेंगे। तो सबसे पहले इनका ऊपरी भाग जिसे शीर्ष कहते हैं, षट्भुजाकार या फिर हेक्सागोनल तथा बहुपार्श्वरूप होता है। ठीक है, तो इनका जो सर है, धड़ है, ऊपरी हिस्सा है, वो कैसा होता है? षट्भुजाकार या फिर बहुपार्श्वरूप या फिर पॉलीहेड्रल होता है। नीचे वाला भाग पूंछ की तरह होता है। देखिए, ये सिर आपको दिखाई दे रहा होगा, इसके नीचे बेलनाकार या फिर सिलेंडर के समान एक पूंछ स्ट्रक्चर पाया जाता है, पूंछ के समान, जिसे क्या कहा जाता है? पूंछ ही कहा जाता है। शीर्ष के अंदर द्विकुंडली डीएनए पाया जाता है। इनका जो सिर है, ऊपरी हिस्सा है, जो क्या होता है? षट्भुजाकार होता है। उसके अंदर अनुवांशिक पदार्थ डीएनए पाया जाता है। और यहाँ जो इनका डीएनए होता है शीर्ष में, सिर में, हेड में, वो किससे घिरा होता है? कैप्सिड से घिरा होता है। देखिए, जो Virus होते हैं, किसी भी Virus, उनके जो अनुवांशिक पदार्थ हो, डीएनए या फिर आरएनए, वो कैप्सिड नामक प्रोटीन व के खोल से घिरे होते हैं। जो कैप्सिड होता है वो प्रोटीन का बना हुआ होता है। तो इनका ये खास संरचना में दिखाई पड़ता है कि इनके जो अनुवांशिक पदार्थ हैं वो किसमें ढके होते हैं, चारों तरफ से कैप्सिड से। तो यहाँ पे जो बैक्टीरिया बैक्टीरियोफेज है उसके डीएनए भी कैप्सिड से घिरे होते हैं चारों तरफ और ये सिर में पाए जाते हैं। पूंछ एक खोखली नलीनुमा कोर की बनी होती है। देखिए सिर के नीचे पूंछ है और वो किसकी बनी है, कोर की बनी हुई होती है। यहाँ पे जो इसका पूंछ होता है उसके चारों ओर क्या पाया जाता है, आकुंचनशील आवरण या फिर शीत पाया जाता है। ठीक, इनका जो पूंछ है उसके चारों ओर घेरे रखता है ये शीत या फिर आवरण इन्हें, इसके पूंछ को। पूंछ का एक सिरा एक कॉलर द्वारा, देखिए यहाँ पे जो पूंछ होता है उसके दो सिरे होते हैं। इसका ऊपरी सिरा सिर से लगा हुआ होता है, किसकी सहायता से, कॉलर। जैसे हम कोई शर्ट पहनते हैं, कमीज पहनते हैं तो हमारे गले में क्या पाया जाता है, कॉलर पाया जाता है और कॉलर के ऊपर क्या पाया जाता है, हमारा सिर पाया जाता है। उसी प्रकार जो ये बैक्टीरियोफेज है उनकी संरचना में भी इनके सिर के नीचे कॉलर पाया जाता है। कॉलर के कॉलर किससे जुड़ा होता है, पूंछ से जुड़ा हुआ होता है। एक और तो ये जो इनका पूंछ है उसमें कॉलर जुड़ गया ऊपरी ऊपरी सतह पे सिर वाले एरिया में, और निचली तरफ क्या पाया जाता है, आधारीय प्लेट। तो इसकी निचली सतह में क्या जुड़ा होता है, आधारीय प्लेट या फिर बेस प्लेट जुड़ा हुआ होता है। तो इनके संरचना में एक आपको मकड़ी के समान और दिखाई दे रही है संरचना, मकड़ी के पैर के समान, वो टेल फाइबर कहलाते हैं और ये जो इनका बेस प्लेट है उसके साथ जुड़े हुए होते हैं। तो दोस्तों ये इनकी संरचना में मुख्य चीज़ें कौन-कौन सी हैं। हेड, हेड में क्या पाया जाता है, डीएनए। डीएनए में डीएनए के चारों ओर कैप्सिड प्रोटीन का आवरण पाया जाता है। उसके बाद सिर या फिर हेड के नीचे पाया जाता है कॉलर। कॉलर के साथ जुड़ा होता है टेल या फिर पूंछ। पूंछ की निचली भाग में जुड़ा हुआ होता है बेस प्लेट। बेस प्लेट के पास पाया जाता है टेल फाइबर। तो यही बैक्टीरियोफेज की संरचना होती है। और आज का जो हमारा टॉपिक था बैक्टीरियोफेज की जो संरचना है वो कंप्लीट होती है। अगर आपको मेरा ये पसंद आया ये जो वीडियो है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए। अगर आपको।